सो गाइस, जैसे ही हमने हमारी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट की, मेरे पास एक कंफर्मेशन ईमेल आ गया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मेरे यहाँ पर मेरा टेस्ट होगा प्रॉपर, और वो लाइव टेस्ट मैं आपको शुरू से लेकर एंड तक दिखाऊंगी कि क्या क्वेश्चन है। एंड फिक्र मत कीजिए, सबके सेम क्वेश्चंस होते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि क्या क्या यहाँ पर आया है। Dear candidate, thank you for expressing interest in working for Concentrix India, जो कि एक्चुअली वर्क फ्रॉम होम रहने वाला है आपका, ठीक है। यहाँ पर आपको twenty five thousand rupees per month job मिलने वाली है। ये उनके लिए बेस्ट है जिनके करियर में थोड़ा गैप है, student, housewife, retired professional, हर कोई इस काम को कर सकता है, कोई एज लिमिट भी नहीं है। तो I think it's a best opportunity for you guys. तो यहाँ पर सिर्फ 12th पास होना आपका इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देखिए मेरे सारे टेस्ट क्रेडेंशियल्स आ चुके हैं। You are getting this email because you are just few steps away for a job confirmation. Okay, अब देखिए मेरे पास क्या क्या रिक्वायरमेंट है। सिर्फ मेरे पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए या फिर डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर मेरा इंटरव्यू होगा और क्या होगा इसमें सब कुछ लिखा है कि for taking MCAT exam click on the URL, मतलब मुझे क्लिक करना होगा, then यहाँ पर मेरा एग्जाम होगा। और कैसे होगा वो बहुत ही ईजी होगा, जो मैं आपको आगे आगे बताऊंगी। इवन आप सब लोग देख लेना कि कैसे आपको ये अटेम्प्ट करना है ताकि आप लोगों के काम आएगा इस। तो मैं यही बता रही हूँ गाइस, ये जो अपडेट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड ये ऐसी अपडेट है जिसमें आपका काम बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। लाइक आप अगर मैं मैक्सिमम भी बोलूँ तो सेवन डेज में आपका काम स्टार्ट हो जाएगा। देखिए जैसे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे उसके बाद आपको टेस्ट देना होता है। टेस्ट के बाद इनके एचआर आपको कॉल करते हैं फॉर the confirmation कि आप जॉब करना चाहते हैं या नहीं। तो इसलिए बता रही हूँ गाइस, यहाँ पर सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही ज़्यादा है और ये न्यू ईयर के लिए बहुत ज़्यादा लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं because बहुत सारी ड्राइव्स आती रहती है। आप देखते होंगे जैसे मिंत्रा की हम आज कंपनी के बारे में बता रहे हैं, तो मिंत्रा में भी बहुत फेस्टिवल्स आते हैं जिसमें सेल होती है, ये सब होता है। तो इसीलिए यहाँ पर बल्क हायरिंग हो रही है जिसमें आप सभी लोगों की जरूरत है guys. So I wish you all the best और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना है ताकि आप इस वीडियो को देखने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट होकर ही जाए। Alright guys, hello guys, beselfdependent में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त दीक्षा शर्मा, लेकर आ गई हूँ एक और बेहतरीन अपडेट आपके पास। सो गाइस, ये कोई पार्ट टाइम अपडेट नहीं है, this is a full time nine to five वाली जॉब रहेगी आपकी। आप अपना टाइम वेरिएशन चूज कर सकते हैं, नाइट शिफ्ट, मॉर्निंग शिफ्ट, कोई भी शिफ्ट आपको मिल सकती है, आप डिपेंड करता है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सो, आज की अपडेट बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है because हम यहाँ पर मिंत्रा हायरिंग लेकर आए हैं, यानी कि मिंत्रा प्रोसेस के लिए हायरिंग होगी आपकी गाइस। तो यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग आपकी जॉब रहने वाली है क्योंकि ये टोटली वर्क फ्रॉम होम रहेगा। और एलिजिबिलिटी की बात करें तो सिर्फ 12th पास कैंडिडेट्स चाहिए और कोई भी कर सकता है। सो कॉन्सेंट्रिक्स एक कंपनी है just like a third party company, जैसे आपने देखा होगा टेक महिंद्रा बहुत ही बड़ी थर्ड पार्टी कंपनीज है जो एक्चुअली बहुत सारी कंपनीज के लिए वर्क करती है, for example Amazon, Flipkart, Myntra, Meesho. तो ऐसे ही एक कॉन्सेंट्रिक्स है जो बहुत सारे सेक्टर्स के लिए वर्क करती है, बैंकिंग सेक्टर, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर या फिर ई कॉमर्स सेक्टर। तो इसलिए आज ई कॉमर्स की जॉब अपडेट मैं आपके पास लेकर आई हूँ जो एक्चुअली मिंत्रा की जॉब है और ये बम्पर हायरिंग होने वाली है because में बहुत सारी सेल्स आने वाली है मिंत्रा प्रोसेस की तरफ से, यानी कि आप रिक्रूट होंगे कॉन्सेंट्रिक्स कंपनी में, टेस्ट देंगे कॉन्सेंट्रिक्स कंपनी में, एंड यहाँ पर प्रोसेस जो आपको काम करना होगा, यानी कि जो ईमेल राइटिंग या फिर आपको फोन कॉलिंग, ये वाला जो काम करना होगा, ये आपका रहेगा मिंत्रा प्रोसेस में। सो गाइस बहुत ही अमेजिंग अपडेट है, मैंने कंपनी के बारे में आपको बता दिया है, तो मैं जल्दी से आपको एलिजिबिलिटी भी क्लियर कर देती हूँ ताकि आप जल्दी से समझ लें कि आप यहाँ पर एलिजिबल है या नहीं। सो गाइस ये एक खुशखबरी है बिकॉज जो भी लोग यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं वो सब एलिजिबल है अगर आप 18 प्लस है तो। If you are 18 plus, twelfth pass हो चुके हैं, ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हैं या फिर ग्रेजुएशन हो भी चुकी है, पोस्ट ग्रेजुएट हो चुके हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप हाउस वाइफ है, आपके करियर में गैप है, आप रिटायर्ड प्रोफेशनल है, आप सभी लोग इस जॉब को कर सकते हैं गाइस। जी हाँ गाइस, ये बहुत ही बेहतरीन अपडेट है एंड बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है कंपनी का कि ये चांस देती है सबको। इट डिपेंड्स, ये आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है कि आप सेलेक्ट होते हैं या नहीं, और परफॉर्मेंस की तो मेरे पास गारंटी है बिकॉज मैं अभी आपको लाइव टेस्ट शो करने वाली हूँ। फिक्र मत कीजिए, प्रॉपर लाइव टेस्ट शो करूंगी। मैंने क्रेडेंशियल्स आपको बता ही दिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक कंफर्मेशन ईमेल आ गया है, बस मुझे यहाँ पर टेस्ट देना है, तो फिक्र मत कीजिए, बिल्कुल वीडियो में बने रहना है। लेकिन हाँ, रजिस्ट्रेशन करने का भी प्रॉपर तरीका होता है, तो उसको मिस आउट भी मत करना, वरना फिर आप बोलोगे मुझे ईमेल नहीं आया, टेस्ट का कंफर्मेशन नहीं आया। This is the guarantee from my side. अगर आपने मेरे जो मैं आपको बता रही हूँ अगर आपने वो फॉलो कर लिया तो आप यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे गाइस। सो गाइस अगर मैं अबाउट द जॉब थोड़ा की पॉइंट्स एक्सप्लेन करूँ तो सबसे पहली बात, ये वर्क फ्रॉम होम जॉब रहने वाली है, ठीक है। और ये कंपनी बहुत ही अच्छी है कॉन्सेंट्रिक्स, ठीक है, बाहर की कंपनी है, बहुत अच्छा पेमेंट है, twenty five thousand rupees per month तक आप, आप कमा सकते हैं। और अगर आप बिल्कुल ही फ्रेशर है तो आपकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से स्टार्ट हो सकती है। ओके गाइस, तो यहाँ पर क्या काम रहेगा हम उसकी बात कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मिंत्रा हायरिंग के लिए यहाँ पर प्रोसेस चल रही है, यानी कि मिंत्रा की ही यहाँ पर हायरिंग होने वाली है, उसी प्रोसेस में आप काम करेंगे। तो मिंत्रा क्या है, it's a e commerce platform, right. तो जैसे अगर आपने कुछ खरीदा मिंत्रा से, आपके पास कोई गलत प्रोडक्ट आ गया या फिर आपको वो रिटर्न करना है प्रोडक्ट, या फिर कोई और इन्फॉर्मेशन आपको लेनी है मिंत्रा कंपनी से, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप उनकी कस्टमर सर्विस को कॉल करेंगे, राइट। तो ऐसे ही मिंत्रा ने रिक्रूट कर रखा है कॉन्सेंट्रिक्स कंपनी को कि हम आपको अपने डाटाबेस दे रहे हैं अपने कस्टमर्स का। लाइक फॉर एग्जाम्पल मेरे एक लाख कस्टमर्स है, मैंने आपको ये दे दिए, कॉन्सेंट्रिक्स कंपनी के पास एक, एक लाख कस्टमर्स का डाटा है, तो इनकी जो भी क्वारीज आएगी वो कॉन्सेंट्रिक्स वाले करेंगे, ट्रेनिंग प्रोवाइड कर दी जाएगी प्रॉपर मिंत्रा वाली, फिर आप यहाँ पर काम करेंगे। तो ये आपका काम रहने वाला है गाइस। जैसे कोई प्रॉब्लम आ गई तो आप कस्टमर्स को असिस्ट करेंगे, उनको सुनेंगे कि उनको क्या आपको रेजोल्यूशन देना है, इसकी भी प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाएगी कॉन्सेंट्रिक्स कंपनी की तरफ से। फिक्र मत कीजिए, सब कुछ यहाँ पर आपको ट्रेन किया जाएगा और ट्रेनिंग के भी आपको पैसे मिलेंगे, यानी कि अगर वन मंथ की ट्रेनिंग है तो आपको पैसा मिलेगा। अगर आपकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड भी है फॉर एग्जाम्पल, आपको ट्रेनिंग के भी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मिलेंगे, ऐसा कोई कटवट नहीं होना इसमें, ठीक है। प्रॉपर एक बढ़िया कंपनी जिसमें हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ, जितनी भी बढ़िया कंपनी के जो इंश्योरेंसेस होते हैं वो सब यहाँ पर एप्लीकेबल है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कभी ऑफिस भी जाना पड़ता है तो ट्रांसपोर्टेशन भी इसी कंपनी की तरफ से होता है। सो मैं यही बता रही हूँ गाइस, बहुत ही अमेजिंग अपडेट आई है, मिंत्रा प्रोसेस में आपका काम रहने वाला है, ठीक है। मैंने आपको प्रोसेस थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया है, फिर बाद में मैं आपको और भी एक्सप्लेन करूंगी जब हम इनका टेस्ट देंगे, जब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी कि क्या कंपनी है, कैसे काम करना है, ताकि आप भी समझे कि हाँ भाई ये जो अपडेट है वो काफ़ी अच्छी है। ये बेस्ट उनके लिए है जो अपना करियर दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हैं एंड उनके लिए जो शुरू से ही अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हैं गाइस, बिकॉज ये जो जॉब अपडेट है ये बहुत ही अमेजिंग है, ये आपको बिल्कुल चांस देती है यहाँ पर सेलेक्ट होने का। सो गाइज, मैंने आपको एलिजिबिलिटी, जॉब डिटेल्स ये सब कुछ क्लियर कर दिया है। अगर आपके वैसे कोई डाउट्स रहते हैं इसके रिगार्डिंग तो प्लीज आप comment में मेंशन कर दीजिएगा, I will help you out. तो यहाँ पे देखिए गाइस, अभी हम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद हमारा एक यहाँ पर बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट होगा, वो कंप्लीट करेंगे। और गाइस बताना चाहूंगी, हमारा टेलीग्राम चैनल है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस चैनल पर हम लिंक्स पोस्ट करते हैं, जैसे ही वीडियो आउट होती है उसका लिंक आ जाता है, और भी लिंक्स पोस्ट करते हैं जो हम वीडियो पे नहीं डाल पाते हैं, तो उसके लिए आप इस टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लीजिए। मैंने ये लिंक प्रोवाइड कर रखा है डिस्क्रिप्शन में, ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आ जाए। ओके गाइज, तो अब हम बढ़ते हैं हमारी आज की अपडेट की तरफ, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। देखिए, ये मेरा वादा है, मुझे आपको जॉब तो दिलवानी है, because this is the mission from my side कि मुझे हमारे जो यूथ है उनको एक प्रॉपर गाइड करना है ताकि वो एक प्रॉपर जॉब कर पाए। तो अगर आप सही में सीरियस है कि सीरियसली होकर किसी में जॉब करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को देखें। ओके गाइज, तो बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। तो देखिए गाइज, एक लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अप्लाई फॉर the job, तो उसको आपको ओपन करना है। तो जैसे आप उसे ओपन करेंगे आपको जैसे इंटरफेस में आ जाएंगे। सो गाइज, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं Concentrix plus web help India, यानी कि कॉन्सेंट्रिक्स की तरफ से ये जॉब अपडेट आई है। जनरल इंस्ट्रक्शंस ये सारी हमें फॉलो करनी है। ये एक फॉर्म है गाइस प्रॉपर जो हमें फिल आउट करना है, ठीक है। इसके बाद आपके पास असेसमेंट का ईमेल आएगा, जैसा कि आपने देखा मेरे पास ऑलरेडी आ चुका है। ओके, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या आपको करना है, प्लीज इसको ध्यान से देखना ताकि आपको कंफर्मेशन ईमेल आ जाए। अब देखिए, सबसे पहले आप अपना फर्स्ट नेम, मिडल नेम अगर है तो फिर लास्ट नेम, ठीक है, ये आप पुट करेंगे जो आपके आधार कार्ड पर है। फिर आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर आएगा, वही मोबाइल नंबर चूज करना जो आपका एक्टिव हो, okay, because they will be calling you in this phone number only, don't worry, सब कुछ कवर करूंगी। अब देखिए यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी वही पुट करना जिसकी आपको नोटिफिकेशन बहुत पहले ही आ जाए। ईमेल वही ऐड करना जो नोटिफिकेशन आपको पता चल जाए, सारी नोटिफिकेशन, जैसे आपको व्हाट्सएप, टेलीग्राम सबकी नोटिफिकेशन आती है ना, ऐसी आपको ईमेल्स की भी आनी चाहिए, ऑन कर देना सेटिंग्स पे जाकर। ओके, अब देखिए यहाँ पर आधार नंबर आप अपना पुट करेंगे, तो अब कई लोग ये बोलेंगे आधार कार्ड क्यों मांग रहे हैं, सो गाइस वो इसलिए मांगते हैं, जैसे ये आधार नंबर से ना अब वेरीफाई हो जाता है कि डुप्लीकेसी नहीं होती। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर कोई फेल हो गया टेस्ट में, ठीक है, तो वो दोबारा मतलब कम से कम सिक्सटी डेज तक अप्लाई नहीं कर सकता कॉन्सेंट्रिक्स में एज पर द पॉलिसी, तो इसीलिए ये आधार नंबर मांगते हैं। और आप फिक्र मत कीजिए, that is properly from the Concentrix company. आप यहाँ पे सारे लिंक्स देख सकते हैं, प्रॉपर लिंक आपको मैं करियर वेबसाइट का ही प्रोवाइड करती हूँ, कोई ऐसी ही नहीं प्रोवाइड कर देती। ओके, अब देखिए यहाँ पर ये सब कुछ आप कर लेंगे, ठीक है, अपना आधार कार्ड वेरीफाई कर देना। अब देखिए फादर्स नेम अपना पुट करेंगे, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम अगर है तो, नहीं तो फिर लास्ट नेम। ओके, आपका प्रेजेंट एड्रेस जो आधार कार्ड पर है वो आप यहाँ पर लिख देंगे फॉर the verification purpose. अब देखिए यहाँ पर पिन कोड आपका क्या है वो आप लिखेंगे। अब स्टेट आपको चूज करनी है कि आप कौन सी स्टेट से है। देखिए इंडिया में जितनी भी स्टेट्स है सारे में ये जॉब एप्लीकेबल है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी दिल्ली के रहने वाले हैं तो आप दिल्ली चूज करेंगे। फिर आपको अपना सिटी सिलेक्ट करना है कि कौन सी दिल्ली, न्यू दिल्ली, दिल्ली, तो न्यू दिल्ली, जो भी है आपका यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। ओके, यहाँ पे देखिए आर यू 18 ईयर्स और ओल्डर, यहाँ पे येस कर देंगे, ठीक है। प्रेफर्ड वर्क लोकेशन क्या है, अब देखिए ये है तो वर्क फ्रॉम होम, बट क्या होता है कि इनको सेंटर्स में कभी-कभी जाना पड़ता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल दिल्ली के आसपास का आप सेंटर चूज कर लेंगे, जैसे अगर यहाँ पे दिल्ली चूज नहीं, नहीं शो कर रहा है तो यहाँ पे गुड़गांव वाला, यानी कि गुड़गांव दिल्ली के पास है, तो उस टाइप से आप यहाँ पे अपने सेंटर्स चूज कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको ऑफिस बुलाया ही जाएगा when you are very far away, कि मतलब आपको बहुत ही दूर पड़ रहा है, 100 किलोमीटर दूर है आपका घर, तो आपको नहीं बुलाया जाएगा, don't worry for that. Okay, अब देखिए यहाँ पर are you willing to relocate to preferred work location, यहाँ पे येस कर देना, बिकॉज दे चेक कि भाई जो, अ, हमारे लिए जॉब कर रहा है क्या वो सही में ये जॉब करना चाहता है या नहीं, या फिर ऐसे ही लाइक बस टाइम पास करना है, तो इसीलिए इसे येस करना। अब देखिए how do you get to know, ये इंस्टाग्राम पहले से ही फीडेड है, इसको छोड़ दो। फिर ये है are you willing to work 24/7, तो यहाँ पे आपको येस करना है, yes I am willing to work, हमें करना है जॉब। ओके, अब देखिए एजुकेशन बैकग्राउंड की क्या है, ट्वेल्थ मैंने जैसा बताया कि ट्वेल्थ पास वाले कर सकते हैं। डिप्लोमा भी अगर आपने कर रखा है, जैसे आपने टेंथ ट्वेल्थ के टेंथ के बाद एक डिप्लोमा ही कर रखा है तो वो भी यहाँ पर एप्लीकेबल है। ग्रेजुएट है दैट इज वेल गुड। फिर यहाँ पर है पोस्ट ग्रेजुएट और हायर, तो आप ये चूज कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये कर लिया, डिप्लोमा करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको भरनी होगी। जैसे ट्वेल्थ आपने भरा तो ट्वेल्थ स्ट्रीम आपकी कौन सी थी, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स की आपको चूज करनी होगी, ठीक है। Name of the degree, diploma certificate, ये आप चूज करेंगे कि डिग्री आपने सीबीएसई बोर्ड से किया है, क्या किया है, name of the institute, school, ये सब कुछ आप मेंशन करेंगे। बोर्ड क्या था, सीबीएसई था आपका, ये आप पुट कर देंगे। फिर यहाँ पे है ईयर ऑफ पासिंग की ज्वाइनिंग क्या थी और पासिंग क्या थी, ये आपको पुट करना है, यानी आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ का कंप्लीट करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रिजल्ट क्या आया आपका, ठीक है, ये पास आया या अवेटेड है अभी भी, तो वो आप चूज कर लेंगे, पास यहाँ पे आ गया। वर्क एक्सपीरियंस डिटेल, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इसे येस करेंगे। तो येस करने के बाद आपको अपनी, अ, इन हैंड सैलरी डालनी होगी, आपकी जितने भी यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपकी 20 से 25,000 के बीच में है तो आप ये चूज कर लेंगे। एम्प्लॉयमेंट पीरियड आपका कितना रहा वो भी आप बताएंगे। आपकी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि पिछली कंपनी का क्या नाम था ये आप पुट करेंगे। डेसिग्नेशन आपकी क्या थी ये पुट करेंगे। एम्प्लॉय आईडी अगर आपके पास है, क्योंकि हर कंपनी में एक आईडी होती है, तो वो भी आप पुट करेंगे यहाँ पे। Last on CTC add experience, अगर आप कोई और भी ऐड करना चाहते हैं वो भी लिख दीजिए। अब ये उनके लिए जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, मैं वो भी करके दिखाऊंगी, फिक्र मत कीजिए, everything will be visible to you guys. जैसे मैंने इसे नो कर दिया। अब देखिए do you have a U A N E P F account number. अब देखिए ये जो नंबर होता है ना that is related to your P F, तो जो लोग पहले से जॉब करते हैं उनका होगा, तो वो यहाँ पे येस कर देंगे, ठीक है, येस कर देंगे। और अगर जिनका नहीं है तो सीधा नो कर देना। प्रोसेस अप्लाइड फॉर, अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर चार कैटेगरीज है आपकी प्रोसेस की, मैं दिखा देती हूँ। Advisor customer service non voice, advisor customer service voice, advisor technical support non voice, advisor technical support voice. एक एक करके मैं सब कुछ बताती हूँ। अब देखिए advisor customer service non voice यानी कि रिटेल लोगों के लिए, जैसे कि हम जैसे नॉर्मल लोगों के लिए आपको करनी है कस्टमर सर्विस। तो इसमें अगर नॉन वॉइस यानी कि ईमेल और चैट पर अगर आपको, आपको काम करना है, आप वॉइस वाला कॉल वाला नहीं काम करना चाहते, तो आपके लिए ये है, ठीक है। This is very good for the back end people, ठीक है। अब देखिए सेकंड है एडवाइजर कस्टमर सर्विस वॉइस। अगर आपको अब बोलने वाला काम करना पसंद है, लाइक आपको लगता है कि आप अपने बोलने से इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, सामने वाले को समझा सकते हैं, आपका बोलना काफ़ी अच्छा है, तो आप वॉइस चूज कर सकते हैं। ये भी रिटेल प्रोसेस का है। अब देखिए second, third is advisor technical support non voice. अब टेक्निकल में क्या है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोई टीवी लिया, उसका रिमोट वर्क नहीं कर रहा, तो आप ट्रबल शूटिंग करते हैं। अब ट्रबल शूटिंग अगर आपसे नहीं होती तो आप कस्टमर सर्विस को कॉल करते हैं, तो वो हेल्प कराते हैं आपको ट्रबल शूटिंग में। तो ये टेक्निकल उसके लिए है। ईमेल और चैट पे ये वाला नॉन वॉइस वाला, और वॉइस में कॉल करके कंफर्म करना, वही जो मैंने आपको सेम बताया, बस ये थोड़ा सा डिफरेंस है। ये चार प्रोसेस है गाइस, जो भी आप चाहते हैं आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर हमने वॉइस चूज किया नॉर्मल में, अब देखिए please list the Indian languages you can understand and speak. अब आपको हिंदी इंग्लिश तो मेजोरिटी पीपल्स को आती होगी, पर जिनको जैसे एक्स्ट्रा कोई लैंग्वेज आती है, फॉर एग्जांपल गुजराती आती है, मराठी आती है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ओके। अब देखिए do you have a diploma certificate in foreign language, तो भाई हम पे तो नहीं है, हम तो नेटिव, नेटिव स्पीकर है, कोई बात नहीं, नो लिखोगे तब भी कोई इश्यूज नहीं है। आपके पास टेस्ट ईमेल आएगा, आप सेलेक्ट भी होगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब देखिए have you ever worked with Concentrix while being employed at the vendor consultant, तो यहाँ पर आप नो लिख देंगे। Have you ever worked with Concentrix, यहाँ पे भी नो लिख देंगे। अब यहाँ पर ये कैप्चा कंप्लीट करने के बाद, ठीक है, ये भी कंप्लीट कर देना, ओके, ये कर देना, फिर ये सब कर देना, मतलब ये सारी चीज़ें ना देखने वाली होती है। फिर आप बोलते हो कि आपके पास क्यों नहीं आता है रिप्लाई, तो इसलिए ये कर देना। अब असेसमेंट नाउ करोगे तो अभी आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, असेसमेंट लेटर कर दो, आपके ईमेल एड्रेस पे कंफर्मेशन आ जाएगा, जैसे मेरे पास आया, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसको बस आपको क्लिक करना है, किसको क्लिक करना है, असेसमेंट लेटर को, स्टार्ट असेसमेंट लेटर को, आपके पास ईमेल आ जाएगा confirmation, Concentrix online assessment logging details. अब देखिए यहाँ पर क्या क्या आया है। Dear candidate, thank you for expressing interest in working for Concentrix India. We look forward for welcoming you in the Concentrix family soon. You are getting the email because you are just few steps away from the job confirmation. ठीक है, the test has three basic requirement. आपके पास तीन चीजें होनी चाहिए, अ स्मार्टफोन होना चाहिए, या फिर अगर आपके पास डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, ये भी चलेगा स्मार्टफोन, क्योंकि उसमें वेबकैम और हेडफोन भी होना चाहिए, ठीक है, मतलब लीड भी होगी तब भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हेडफोन नॉर्मल आपको यूज करने हैं। This is a video enabled web proctored assessment. Please complete it in a quiet place, free of distraction. अब इसे एक कमरे में करना जिसमें आप एक बारी लॉक कर देना गेट और प्रॉपरली कंसंट्रेट होकर काम करना। और डोंट वरी, लाइव टेस्ट मैं आपको शो करूंगी। वीडियो का मोटिव ही यही है कि मैं आपको यहाँ पर सिलेक्ट करवाऊँ, तो डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। यहाँ पर है smooth and uninterrupted internet connectivity, ठीक है, ये होगा। फिर है यहाँ पर we would like to reiterate that you must take the test in the computer with webcam, dedicated smooth internet connectivity. बस इन चीज़ों की आपको ज़रूरत है।
ओके, अब मैं आपको और आगे दिखाती हूँ। Following are the steps for taking the MCAT test. Step one, for taking the MCAT exam click on the URL provided in the email. ठीक है, अब यहाँ पर विंडो डिवाइसेस के लिए आपको ये करना है और नॉर्मल आप इसे फ़ोन से भी कर सकते हैं, तो आप विंडो डिवाइस कर सकते हैं। ठीक है, ये स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो और क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, ये एक बार चेक कर लीजिए। अब देखिए ब्राउजर ओएस रिक्वायरमेंट, ये सब आप देख लेना, ये नॉर्मल नॉमिनल चीज़ें जो सब में होती है। यहाँ पर स्टार्ट होगा आपका टेस्ट। ठीक है, अब देखिए the test log in credentials are valid from this time thirty December से लेकर ये मेरे पास 6 जनवरी तक वैलिड है, यानी कि एक हफ्ते का टाइम होता है मेरे पास, मैं कभी भी ये टेस्ट दे सकती हूँ। ठीक है, अगर आप जैसे वीडियो देख रहे हैं, आपको लग रहा है कि आपको एक दो दिन चाहिए अभी प्रिपरेशन के लिए, तो आप दो दिन बाद दे सकते हैं। डोंट वरी, ईमेल तो आ गया ना, बस आप मतलब प्रोसेस में आ गए। ठीक है, तो अप्लाई आज ही कर लेना। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर in case you are taking the test on window eight, तो ये सब सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ लेना कि क्या इंपॉर्टेंट है, कि आपको क्या चीज़ें नहीं करनी है टेस्ट में, कि एग्जिट नहीं दबाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। ठीक है, ये सब देख लेना। ओके, बस ये हो गया कंप्लीट। अब देखिए यहाँ पर बस एक ही स्टेप है, ये जो क्लिक हेयर वाला बटन है ना, to start your click, to start your test click here, बस इसे हमें क्लिक करना है और हमारा लाइव टेस्ट अभी स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइज, मैंने आपको रजिस्ट्रेशन, एलिजिबिलिटी, जॉब के बारे में सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया ए टू जेड। फिर भी कोई डाउट्स है, comment section is there, I am there to help you out guys. तो यहाँ पे इसे क्लिक करो, click here to start this test पर। ओके, तो इसे आप जैसे ही क्लिक करोगे आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आओगे। सो गाइस, जैसे कि ये टेस्ट प्रॉक्टर्ड है तो इसीलिए मैं मोबाइल एप्लीकेशन में इस टेस्ट को दे रही हूँ। मैं वो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर लगा दूंगी, डोंट वरी, मैं इमेज ले लूंगी एंड यहाँ पर क्या होगा कि मैं आपको उसके आंसर्स बताऊंगी। ओके, तो मोबाइल में इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। जैसे ही आप to start your next test click here करेंगे, आपको एक एस एच एल की इनकी एप्लीकेशन है टेस्ट की, उसे आपको डाउनलोड करना है। ओके, तो आप उसे डाउनलोड कर लीजिए।
ओके गाइस, इसमें आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पर आपका candidate online assessment data test आ गया है, प्रोटेक्शन नोटिस आया है, दिस नोटिस वॉज अपडेटेड, ये आप देख सकते हैं। इसमें बस आपको ऐसे ऐसे करके इसे एग्री करना है, ठीक है, एग्री कर देना और यहाँ पे इसे प्रोसीड कर देना। ओके, इसे हमने प्रोसीड कर दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, your registration details are successfully save, please submit the form and further. अब यहाँ पे इसे एग्री करना है, ओके, और यहाँ पे इसे नेक्स्ट कर देना। ओके सो गाइज, मैं आपको ये दिखा रही हूँ बिकॉज इसमें हम रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, तो मैं दूसरे कैमरे से इसे रिकॉर्ड करके आपको शो कर रही हूँ। अब देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, देख लीजिए। यहाँ पे देखिए 42 क्वेश्चंस का आपका यहाँ पर टेस्ट है, 20 मिनट्स में करना है। Automated spoken English test that measures fluency and pronunciation, active listening and vocabulary, grammar and spoken English understandability. तो यहाँ पर बेसिकली इंग्लिश का आपका टेस्ट होने वाला है, इसे हम प्रोसीड करेंगे। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, please read carefully, the assessment has begun and your photo and video are getting captured. अब देखिए ये मेरी वीडियो वगैरह सब बना रहे हैं, पर कोई नहीं, मुझे ये सबमिट नहीं करना है ये एप्लीकेशन, तो आप ऐसे मत करना कि आप अपना कैमरा पे इसे रिकॉर्ड करें, तो हम इसे प्रोसीड कर देंगे। ओके, हमने जैसे इसे प्रोसीड करा, अब देखो अब हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस आ रहे हैं, पहले हम देख लेते हैं। सो गाइज, मैं आपको बिल्कुल वैसे ही शो कर रही हूँ जैसा यहाँ पर टेस्ट आ रहा है। मेरे लिए भी ये बिल्कुल न्यू है, बिल्कुल न्यू टेस्ट आ रहा है मेरे सामने। Alright guys, so let's see कि अब क्या आता है। ओके गाइज, अब ये सैम्पल क्वेश्चन है, this is a sample question to test your device compatibility, listen carefully. हमें इन्हें लिसन करना है, तो मैं इसको थोड़ा तेज कर देती हूँ, वेट।
ओके, अब ये क्या करें, नेक्स्ट करेंगे हम। Okay,
Please read the given sentence.
अब हमें ये रीड करना है, ठीक है। अब मैं करती हूँ, ठीक है। Would you like to start your free trial day, ये बोलना है। Would you like to start your free trial today? Okay, अब ये ऑटोमेटिकली लोड हो रहा है गाइस, देखो। Would you like to start your free trial today? ठीक है, ये हो गया। अब हम इसे नेक्स्ट कर देंगे। कनेक्शन क्वेश्चन ये सब कुछ आ गया है, ओके कर दिया हमने। कंपैटिबिलिटी, अब सेक्शन ये आ रहा है, शॉर्ट क्वेश्चंस है।
Section A. Listen to the given information and answer the following questions with a complete single sentence. You will now hear a sample question. Listen to the information and the question played, and then note how you need to respond to that question. Your name is Anna. You like to paint in your free time. The question is, what do you do in your free time?
अब देखिए ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि ये हमें बोलेंगे, हमें बस आंसर देना है, हमें बस अपनी लिसनिंग स्किल्स को ऑन रखना है।
You can answer it based on the information shared. So the answer would be, I like to paint in my free time.
okay, बस ऐसे करना है। अब देखिए अब मैं जो क्वेश्चंस आएंगे मैं उसके आंसर करूंगी। ऐसे हम कर दें next.
Your name is Ron. You are excited because you plan to visit a new art gallery today. In school, your favorite subject was art. What is your name?
My name is Ryan,
What was your favorite subject in school?
my favourite subject is physics.
Section A is now complete. We will now begin Section B.
Now section B is here,
Section B. You will hear a description of a situation. Following the description, you will hear a conversation dialogue. Please listen to the dialogue and provide an appropriate response.
फिर नेक्स्ट कर दो।
You plan to go on a two-week vacation to Canada next month. You plan to hand over two of your pending projects to your colleague, Mark. You are in discussion with your manager, Sarah. Join the conversation by giving suitable one-sentence replies to the questions. So you're planning on taking a vacation. Where are you heading to?
सो हम कहाँ जा रहे हैं? Canada. So I am going to Canada. Submit.
And how long would it be for?
It will be for 2 weeks क्योंकि 2 वीक्स लॉन्ग था, and we are submitting. Done.
Do you have any projects pending?
Yes, I have some projects pending. I have hand over to Mark.
Can you tell me who will be working on them in your absence?
Mark will be working on my absence.
Done.
Okay, that's fine then. You can send me an email with details of the projects that you are working on.
Sure, thank you so much.
Section B is now complete.
Section B भी कंप्लीट हो गया।
We will now begin Section C.
Okay, let's see what is section C.
Section C. In this section, speak the sentence displayed on the screen. The test will automatically move ahead after you speak each sentence.
अब हमें बस जो लिखा है वही रिपीट करना है।
You may also click on Submit Answer to move ahead.
okay guys, तो नेक्स्ट कर देंगे।
Please read out sentence 1.
The college offers a unique curriculum for its exchange students.
Please read out sentence 2.
What a great achievement. What a great achievement.
Please read out sentence 3.
Meet us at the client's office. We can discuss the issue there.
Please read out sentence 4.
According to the president, the claims do not have any substance.
Please read out sentence 5.
He took the initiative to help the people of the flood-affected area.
Please read out sentence 11.
The IT manager ensured that all the systems were updated.
Please read out sentence 12.
Give me your email address and your contact details, please.
Section C is now complete. We will now begin Section D.
Okay, section C भी complete हो गया है guys.
Section D.
अब सेक्शन डी क्या है हम ये देखेंगे।
In this section, listen.
Let's wait a while longer and then decide what to do.
Let's wait a while longer and then decide what we have to do.
Were you able to explain the situation to your colleague?
Were you able to explain the situation to your colleague?
Please come inside and rest for a while.
Please come inside and rest for a while.
I went to have a cup of tea.
I went to have a cup of tea.
How far is your workplace from your motel?
How far is your workplace from your motel?
Please make a cup of herbal tea for me.
Please make a cup of herbal tea for me.
How was your share a cab ride?
How was your share cab ride?
Section D is now complete.
चलो गाइज ये भी कंप्लीट हो गया।
We will now begin Section E.
अब है फिल इन द ब्लैंक्स। अब देखो फिल इन द ब्लैंक्स करते हैं,
Section E. You will hear a sentence that is missing one word.
मतलब हमें सुनाई देगा बस और हमें वो मिसिंग वर्ड बोलना है, मतलब एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है।
Fill in the missing word and repeat the complete sentence.
इसे कहते हैं next.
Can we make a dash at this restaurant?
Can we make a reservation at this restaurant?
She is suffering from dash terrible headache.
She is suffering from high fever and terrible headache. What is the major fame of this book?
They ate quickly because they were dash for their meeting.
They ate quickly because they were running late for their meeting.
Section E is now complete.
So guys, ये भी कंप्लीट हो चुका है।
We will now begin Section F.
Now correct करना है हमें सेंटेंस को,
Section F.
एरर बताना है
You will hear a sentence that contains an error.
और रिपीट करना है बिल्कुल सही। Okay,
Correct the error and repeat the complete sentence.
now let's get started. Okay,
Did he wrote the test yesterday?
did he write the text yesterday? तो यहाँ पे राइट आना है, तो ये कर दिया done.
Between you and she, I think your record is better.
Between she and you, I think your record is better. अब लास्ट सेक्शन है I guess.
Section G. In this section, you will be provided with a topic. You will have 30 seconds to think about the topic and 45 seconds to speak about it. You may take notes during preparation in order to structure your thoughts.
Okay, अब हमें मतलब डायरेक्टली बोलना है, कोई भी टॉपिक दिया जाएगा वो हमें बोलना है। okay, 30 seconds होगा, 45 seconds उन्हें बोलना है।
Begin speaking on the topic when you see the message, Speak Now on the screen.
अब हम इसे कर देते हैं next.
Your topic is Describe your role model.
Okay, role model guys कोई भी हो सकता है, ठीक है, आपके फादर भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है रोल मॉडल।
Your preparation time starts now.
इवन आप अपने खुद भी खुद को ही बोल सकते हो कि आपने इतना काम किया अपने ऊपर, ये सब भी कर सकते हो। आपकी मदर हो सकती है, कोई भी हो सकता है। रोल मॉडल बस ध्यान में रख लेना, क्योंकि यही क्वेश्चन बार बार आता है, तो इसको ना लिख ही लेना। ये लास्ट क्वेश्चन है, अच्छे से बोलना है हमें। प्रिपरेशन आपको 30 सेकंड्स तो वैसे मिलेगा ही। ओके, तो ये भी हो चुका है फिनिश। देखो ये अपलोडिंग आ रहा है आंसर। अब इसके बाद देखिए ये प्रोसीड में मतलब ये सबमिट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, आपकी जो प्रोसेस है वो सेंड हो जाएगी। तो गाइज़ ये टेस्ट थोड़ा ऐसे हुआ तो मैंने भाई मेरे को आपको बताना तो था ही, तो इसलिए मैंने इस तरीके से आपको बता दिया है। I hope आपको ये तरीका काफ़ी डिफरेंट लगा होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो, ताकि मैं ऐसी वीडियोस और ऐसी मेहनत मैं आपके साथ हर बार करूँ। ओके, इसे प्रोसीड कर देना, ठीक है। मेरे को ये सबमिट नहीं करना है तो मैं इसे प्रोसीड नहीं कर रही हूँ।
So guys, I hope I was able to answer your all question. मैंने आपको प्रॉपरली बता दिया कि आपके टेस्ट में क्या-क्या आने वाला है। इसी टाइप से आपको करना है। हो सकता है कि कुछ डिफरेंट क्वेश्चन आए, बट देखिए पैटर्न यही रहने वाला है, तो इसलिए बहुत ही ईजी टेस्ट है एंड I hope आप सभी लोग इस टेस्ट को कर सकते हैं guys. Okay, and I hope guys आपकी इसमें जॉब लग जाए, बिकॉज अगर मैं मेहनत कर रही हूँ आपके साथ तो आपको भी मेहनत करनी है। जैसे मैंने आपको बोला शुरू से लेकर एंड तक जैसे प्रोसेस आपको फॉलो करना है वैसे ही फॉलो करना, कोई भी स्टेप मिस आउट मत करना। तो देखिए आप यहाँ पर सिलेक्ट जरूर होंगे। सो I hope guys आपको आज की अपडेट काफी अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो चैनल को कर दीजिए like, share and subscribe and bell icon दबाना ना भूले, ताकि जैसे ही वीडियो आउट हो सबसे पहले अपडेट आपके पास आ जाए guys. So guys thank you so much. आप सभी लोग अपना ध्यान रखें।